नमस्कार साथियों, मेरे YouTube चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है operation kayakalp. 14 पैरामीटर्स पर हमारे विद्यालयों का कायाकल्प हो रहा है और कई जनपद ऐसे भी हैं जहां कायाकल्प पूर्ण हो चुका है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही विद्यालय दिखाऊंगा जिन्हें देखकर आपको नहीं लगेगा कि ये विद्यालय भी हो सकते हैं, यानी हमारे सरकारी विद्यालय इस तरह के हो सकते हैं। उनको देखकर आपको पहचान भी नहीं पड़ेगी कि ये प्राइवेट स्कूल है या आपका ये सरकारी विद्यालय है। तो आज की वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आप चाहते हैं इस तरह की informative video आपको एक प्लेटफार्म पर मिले तो उसके लिए मैंने informative video व्हाट्सएप ग्रुप और informative वीडियो टेलीग्राम ग्रुप बनाए हुए हैं। आप चाहें तो मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप मेरे ग्रुप से जुड़ सकते हैं। तो देखिए, कुछ विद्यालयों की तस्वीर में जो आपको दिखाने जा रहा हूं, आपको देखकर बिल्कुल नहीं लगेगा कि ये विद्यालय प्राइवेट विद्यालय हमारे हो सकते हैं। देखिए, सबसे पहले संविलियन विद्यालय जीतपुर विकास खंड पिपरौली जनपद गोरखपुर। आप इस विद्यालय की तस्वीर देखिए, इसको देखकर क्या आपको लगता है कि ये प्राइवेट विद्यालय है? लेकिन ये operation kayakalp की वजह से इस तरह के विद्यालय हो गया है। देखिए कितना शानदार विद्यालय है। उसके बाद पूर्व, पूर्व माध्यमिक विद्यालय जीतपुर गोरखपुर, गोरखपुर की तस्वीर देखिए, जीतपुर की कितना शानदार विद्यालय है, टाइल फर्श सभी कुछ लगा हुआ है इस विद्यालय में। तो operation kayakalp के बाद इनका विद्यालय इस तरह का हो गया है। ये देखिए, प्राथमिक विद्यालय बैग ही भरी, आप इसको देखकर नहीं बता सकते कि ये विद्यालय आपका कितना सुंदर विद्यालय है। इसको आप प्राइमरी विद्यालय, अपने विद्यालय को देखिए और इस विद्यालय से उसका कंपैरिजन कीजिए। तो हो सकता है आने वाले समय में मॉडल कंपोजिट विद्यालय बरऊ गोरखपुर, ये गोरखपुर का विद्यालय है, देखिए कितना शानदार विद्यालय है। उसके बाद बात करते हैं सिद्धार्थनगर की। सिद्धार्थनगर में कौन-कौन से विद्यालय operation kayakalp के बाद बदल चुके हैं। देखिए mission prerna, यहां पर प्रोजेक्टर तक लगे हुए हैं विद्यालय में। देखिए English medium primary school Shohratgarh, देखिए कितना शानदार विद्यालय है। फर्नीचर देखिए बच्चों के बैठने के लिए, खाना खाने के लिए भी सीट बनी हुई है। तो इनको देखकर लग रहा है कि जो operation kayakalp चल रहा है वो आने वाले समय में काफी कारगर सिद्ध होगा। अब बात करते हैं वाराणसी की। देखते हैं वाराणसी के विद्यालयों को। पूर्व माध्यमिक विद्यालय ठटरा, देखिए कितना शानदार विद्यालय है। ये सब operation kayakalp की वजह से हुआ है। कंपोजिट विद्यालय सेवापुरी बसूपुर, ये बहुत सारे विद्यालय हैं। अगर आपके पास आपका विद्यालय भी इस तरह का विद्यालय है तो उसकी तस्वीर मुझे भेजिए, मैं उसको अपने चैनल पे अपलोड करूंगा, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा शिक्षक साथियों को पता चल सके कि हमारे विद्यालय कितने चेंज हो चुके हैं। अब देखते हैं सोनभद्र के विद्यालय किस तरह के हैं। यह है अपर प्राइमरी स्कूल हिंदुआरी। देखिए विद्यालय को देखते ही लगता है अगर इस तरह का विद्यालय होगा तो शिक्षक का भी पढ़ाने में बहुत मन लगेगा। English medium primary school Udhara, देखिए कितना शानदार विद्यालय है, इसमें लाइब्रेरी भी बनी हुई है, बहुत ही शानदार विद्यालय। कंपोजिट विद्यालय विडमगंज, देखिए ये टाइलीकरण देखिए, फर्श का देखिए, सभी चीज इस विद्यालय में है। उसके बाद देखते हैं बरेली के विद्यालय, उनमें क्या प्रभाव पड़ा है। उच्च प्राथमिक स्कूल मॉडल किशोर बाजार, देखिए ये हमारे विद्यालय हैं। और आने वाले समय में हो सकता है सभी विद्यालय इस तरह के ही हो जाएं operation kayakalp की वजह से। और जब इस तरह के विद्यालय हमें मिलेंगे तो पढ़ाने में भी मन लगेगा। पीलीभीत, अब देखिए पीलीभीत के विद्यालय, ये पीलीभीत के विद्यालय है, कितना शानदार विद्यालय है। प्राइमरी स्कूल एवं उच्च प्राथमिक स्कूल फिरोजपुर, देखिए फिरोजपुर का विद्यालय है, टाइलीकरण हुआ हुआ है, चौदह पैरामीटर्स बिल्कुल पूरे कर दिए गए हैं। स्वच्छ जल के लिए बना हुआ है। क्लासरूम देखिए कितने अच्छे हैं। प्राथमिक विद्यालय मोहनपुर द्वितीय जनपद बरेली, ये अभी टूटा हुआ है, ये पहले था, इसमें दिखाया गया है प्राथमिक विद्यालय मोहनपुर द्वितीय जनपद बरेली में शुरू में आपका विद्यालय इस तरह का था, operation kayakalp के बाद ये विद्यालय इस तरह का हो गया है। देखिए कितना चेंजेस आ गया है इस विद्यालय में। प्राथमिक विद्यालय पाली जनपद गाजियाबाद, देखिए पाली का ये विद्यालय है सबसे पहले इस तरह का, और ये अब ये विद्यालय इस तरह का हो गया है। इसको देखकर कोई भी नहीं कह सकता कि ये विद्यालय कोई प्राइमरी या सरकारी स्कूल हो सकता है। कितना चेंजेस इस विद्यालय में आया है, ये सिर्फ operation kayakalp की वजह से हुआ है। प्राथमिक विद्यालय बड़ा गांव जनपद झांसी, इस तरह का विद्यालय जनपद झांसी में बड़ा गांव में था और operation kayakalp के बाद ये विद्यालय आपका इस तरह का हो गया है। आगे देखते हैं, अब operation kayakalp यानी कि मार्च 2022 तक 18 अवस्थापना सुविधा से शत प्रतिशत रूप से संतृप्त का लक्ष्य है। संतृप्त के आधार पर विद्यालय एवं जनपद की रैंकिंग, जियो टैग आधारित थर्ड पार्टी स्वतंत्र मूल्यांकन। आपको ये पता ही है कि 18 मूलभूत अवस्थापना सुविधाएं कौन कौन सी हैं। देखिए यह भी एक विद्यालय है, विद्यालय का दृश्य है।
इसके बारे में मैं ज़्यादा नहीं कहूँगा, इसमें सिर्फ यही बताया गया है कि विद्यालय की ग्रेडिंग किस तरह से होगी। कंपोजिट स्कोर 90 से 100, 75 से 89 पर 4 स्टार मिलेंगे, 51 से 74 पर 3 स्टार मिलेंगे। तो इस तरह से आपको स्टार मिलेंगे। जनपद की रैंकिंग प्रणाली इस तरह से होगी। तो काफ़ी सुंदर विद्यालय हैं और हम भी चाहते हैं कि हमारे विद्यालय भी इस तरह के हों। अगर हमारे विद्यालय इस तरह के होंगे तो हमारा भी पढ़ाने में काफ़ी मन लगेगा। तो साथियों, धीरे-धीरे हमारा प्रदेश प्रेरक प्रदेश बनने की ओर अग्रसर है विद्यालय के क्षेत्र में। तो साथियों, आज की वीडियो में इतना ही। आपको ये वीडियो कैसी लगी? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और वीडियो पे कमेंट्स करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। धन्यवाद।